तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग, कैसे चल रही है आप लोग की पढ़ाई? So my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jrtutorials में। जैसा कि आपको पता है कि we have started the optics, हम लोग ने optics स्टार्ट कर लिया है। ओके, optics से हम लोग ने बहुत सारे वीडियो देख लिए हैं। अगर हम लोग देखने जाए तो ये हमारा लेक्चर नंबर 6 है। ओके, लेक्चर नंबर 5 तक वीडियो अवेलेबल है प्लेलिस्ट में, तुम लोग वहां पे जाके फटाक से, अगर अभी तक तुम लोग ने optics स्टार्ट नहीं किया पढ़ना तो वहां पे तुम लोग पढ़ना स्टार्ट कर सकते हो। और जिसने लेक्चर नंबर 5 तक कंप्लीट कर लिया है तो ये उनके लिए है लेक्चर नंबर 6। तो आज हम लोग क्या बात करने वाले हैं, देखो लास्ट लेक्चर में हम लोग ने कंप्लीट किया था हमारा प्रिज्म वाला पार्ट। ओके, बट प्रिज्म वाले पार्ट में जो एंगुलर डिस्पर्जन और मीन डेविएशन वाला पार्ट है ना, वो हम लोग का बच गया था। तो आज हम लोग वो खत्म करने वाले हैं। आज हम लोग वो खत्म करने के बाद आज हम लोग क्या करेंगे, आज हमारा जो टॉपिक है, जो टॉपिक है लाइक अगर हम लोग बात करें कि क्रोमैटिक एबरेशन क्या होता है, वो खत्म करने वाले हैं। ओके, तो आज हम लोग बहुत ज्यादा डिटेल में और थोड़ा सा थ्योरेटिकल बात आज ज्यादा करने वाले हैं। ओके, आज डेरिवेशन बहुत कम मिलेगा, डेरिवेशन तुमको इनके बाद वाले लेक्चर में मिलेगा, इसके बाद वाले टॉपिक में जहां पे हम लोग ऑप्टिकल, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट पढ़ेंगे। बट आज जो डेरिवेशन है वो कम मिलने वाला, आज तुमको कंसेप्चुअल बातें और थियरी बहुत ज्यादा मिलने वाली है। ओके, सो चलो स्टार्ट करते हैं। बुक और पेन उठा लो सब लोग अपना फटाफट और आ जाओ यहाँ पे। सो हम लोग बात करने वाले हैं एंगुलर डिस्पर्जन की। देखो डिस्पर्जन क्या होता है, हम लोग को पता है सबको कि जब व्हाइट लाइट ट्रैवल होती है, मान लो कि this is nothing but a white light, यहाँ पे देखो ये व्हाइट लाइट है मान लो। अब बोलोगे सर ये तो ब्लैक है, अरे कलर ब्लैक है बट है व्हाइट लाइट, ऐसा इमेजिन कर लो। ओके, सो मान लो कि अगर ये व्हाइट लाइट है और ये ट्रैवल हो रही है, तो प्रिज्म से जब कभी भी वो पास होगी तो क्या होगी, वो अपने दो कंपोनेंट में डिवाइड हो जाएगी। क्या हो जाएगी, अपने दो कंपोनेंट में डिवाइड हो जाएगी। ये सुनो। ओके, अब मैं दो बोलूं तो गलत होगा, सात बोलूं तो सही होगा, बट यहां पे हम लोग क्या करेंगे, यहां पे हम लोग एक्सट्रीम कलर को कंसीडर करेंगे। ओके, मेरे को पता है कि व्हाइट लाइट जो है वो सेवन कंपोनेंट में डिवाइड होता है और तुमको भी पता है कि वो सेवन कंपोनेंट में डिवाइड होता है, बट हमको उसको सिंप्लीफाई करने के लिए हम लोग दो एक्सट्रीम कलर ले लेंगे। तो let us consider a violet colour and consider a red colour. हम लोग उसको वॉयलेट और रेड को कंसीडर करेंगे, एक्सट्रीम कलर को कंसीडर करेंगे। Okay, so what is angular dispersion? देखो एंगुलर डिस्पर्जन क्या होता है, एंगुलर डिस्पर्जन होता है कि भाई ये जो वॉयलेट लाइट है और ये जो रेड लाइट है, इनके बीच में कितना एंगल बन रहा है। ओके, इनके बीच में कितना एंगुलर, उन दोनों के बीच में कितना एंगल बन रहा है, that is nothing but that is nothing but angular dispersion. Okay, तो अगर मैं देखने जाऊं तो भाई जो रेड लाइट है वो कम बेंड होगा, मैंने बताया था कि वेवलेंथ बहुत ज्यादा होता है रेड लाइट का, तो वो कम बेंड होगा। जो वॉयलेट लाइट है वो बहुत ज्यादा बेंड होता है। तो मान लो यहां से जो बेंडिंग हो रहा है इसको हम लोग बोलेंगे डेविएशन ऑफ are, और यहां जो बेंडिंग हो रहा है वो डेविएशन ऑफ बी। तो डेविएशन ऑफ बी को अगर मैं माइनस कर दूंगा आर से, तो देखो कहानी बनेगी कि नहीं बनेगी। मतलब एक्सट्रीम कलर वॉयलेट को अगर मैं आर से माइनस कर दूंगा तो मेरे को मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो यहां पे मैं बोल सकता हूं angular dispersion, angular dispersion, angular dispersion is nothing but del V minus del R, है ना। ओके, एंगुलर डिस्पर्जन क्या है? एंगुलर डिस्पर्जन है del V minus del R, simple सी बात है। ओके, अब हम लोग ने पढ़ा है व्हाट इज डेल, भाई डेल का फॉर्मूला तो पढ़ा है ना, अगर नहीं पढ़ा है तो इसके पहले वाले लेक्चर में जाओ जब हम लोग ने थिन लेंस कंसीडर किया था वहां पे। सो डेल मेरे को क्या ही बोलता है, डेल का फॉर्मूला मेरे पास अवेलेबल है, that is A in bracket N minus one, where A is nothing but A क्या था, ए था प्रिज्म एंगल और एन क्या था, प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, यस और नो। तो अगर यहां पे मैं सब्स्टिट्यूट करूंगा तो क्या मिलेगा, देखो जरा, A in bracket N V, ये तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वॉयलेट लाइट के लिए हो जाएगा, minus one minus del R के लिए अगर पुट करूंगा तो प्रिज्म ऑफ एंगल तो दोनों के लिए सेम रहेगा ना भाई, रेड लाइट हो या व्हाइट लाइट हो दोनों के लिए प्रिज्म ऑफ एंगल तो सेम रहेगा, बस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग अलग होने वाला है। तो यहां पे क्या मिलेगा, A in bracket N R minus one. अब यहां से देखो ए कॉमन है, ए कॉमन ले लो, क्या मिलेगा, N V minus one minus N R plus one, हाँ या ना, प्लस क्यों, क्योंकि ये जब ब्रैकेट ओपन होगा तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा, सिंपल सी बात है, यस और नो। अब देखो जरा कहानी, कहानी समझने की कोशिश करो, माइनस प्लस तो कैंसिल, ये खतरनाक गया, क्या मिलेगा देखो जरा, A N V minus N R, हाँ या ना, that is nothing but angular, इसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, एंगुलर डिस्पर्जन। ओके, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, angular dispersion, that is A in bracket N V minus N R. हम लोग ये वाला फॉर्मूला भी यूज कर सकते हैं, ये वाला फॉर्मूला अगर तुमको डायरेक्ट डेल गिवन है तो we can use this formula. Okay, direct लगे अगर गिवन है तो, अगर नहीं गिवन है, मान लो कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के फॉर्म में दिया है तो we can use this formula. This is nothing but angular dispersion, ये क्या है, एंगुलर डिस्पर्जन। ओके, अब बात आती है भाई मीन डेविएशन क्या होगा। देखो मीन डेविएशन बेसिकली क्या होता है, मीन, मीन मतलब क्या होगा कि जो वॉयलेट है और जो रेड है उसका मीन लेना। ओके, उसका क्या लेना, मीन लेना। तो मीन डेविएशन की अगर हम लोग बात करें, मान लो, so mean deviation, so del M ले लो, उसको क्या ले लो, डेल एम मतलब डेल मीन, मीन डेविएशन। तो वो क्या ही होगा भाई, इन दोनों का मीन मतलब del V plus del R divide by two. Okay, and what is del V plus del R divide by two, del V by del R divide by two होता क्या है, मीन कलर। अब मीन कलर कौन सा होगा मेरे को बताओ, चलो कमेंट करके सबसे पहले मीन कलर बताओ। सब लोग ने कमेंट कर लिया, पहले मीन कलर बताओ कौन सा होगा। तुम्हारे पास सेवन कलर है, मीन कलर बताओ। अब लगभग सब लोग ने गलत आंसर दिया होगा। देखो यहां पे हम लोग मीन कलर कंसीडर करते हैं yellow. Yellow is not exact centre का कलर नहीं है वो, ओके, बट अगर हम लोग देखेंगे तो ब्लू और रेड का अगर ये देखेंगे, मीन कलर देखेंगे तो वो येलो होता है, याद रखना। तो yellow is the correct answer for mean colour. मतलब यहां पे मैं अगर ये लिखना चाहूं तो this is nothing but approximately equals to del Y, ये मेरा डेल वाई होगा। मतलब इसको सॉल्व करके ना जो मेरा मीन डेविएशन आएगा वो नथिंग बट क्या होगा, डेल वाई होगा। और डेल वाई के लिए क्या लिख सकता हूं मैं, मैं लिख सकता हूं डेल वाई के लिए directly formula that is A in bracket N Y minus one, है ना। So this is nothing but your mean deviation. तो मीन डेविएशन अगर तुमको del V del R given है तो प्लस करके भी निकाल सकते हो, और अगर तुमको डेल वाई गिवन है तो तुम वैसे भी निकाल सकते हो मीन डेविएशन। बात समझ में आ गया एवरीवन, पक्का? ओके, समझ में आया क्या होता है एंगुलर डिस्पर्जन और क्या होता है मीन डेविएशन, पक्का? ओके, चलो आगे बढ़े कहानी। सो यहां पे हम लोग ने प्रिज्म की कहानी फिलहाल के लिए समाप्त कर दी। ओके, आगे की कहानी क्या है, आगे की कहानी देखो जरा। तो अगर हम लोग नेक्स्ट बात करें तो डिस्पर्सिव पावर। ओके, थोड़ा सा कहानी बचा हुआ है, थोड़ा सा कहानी बचा हुआ है डिस्पर्सिव पावर। देखो क्या होगा डिस्पर्सिव पावर, एक टॉपिक है छोटा सा। डिस्पर्सिव पावर क्या होता है, यहां पे देखो हम लोग ने डेफिनेशन लिखा हुआ है, तो डेफिनेशन देखो क्या है। तो the ability of an optical material, okay, optical material मतलब जिससे तुम्हारा लेंस बना होता है, जैसे पानी भी एक ऑप्टिकल मटेरियल है, ओके, ग्लास स्लैब भी एक ऑप्टिकल मटेरियल है। तो ability of an optical material to disperse the constituent colour is its dispersive power. मतलब उसके अंदर कितना क्षमता है उसके कलर को अलग-अलग करने के लिए। जैसे प्रिज्म में बहुत ज्यादा क्षमता है तो प्रिज्म का डिस्पर्सिव पावर बहुत अच्छा होगा कि वो बहुत अच्छे तरीके से कलर को डिस्पर्स करेगा। तो उस ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की कितनी क्षमता है उस कलर को डिस्पर्स करने के लिए, that is called as optical power. और उसका फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है del V minus del R divide by del Y. अब इसको एक और तरीके से लिख सकते हैं, देखो जरा, ऑलरेडी हम लोग ने पढ़ा है कि भाई यहां पे ये del V minus del R क्या ही मिल रहा है, A N V minus N R. तो यहां पे लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहां पे तुम लोग एक और फॉर्मूला लिख सकते हो, omega A N V minus N R, ये माइनस है, डिवाइड बाय, देखो जरा डेल वाई क्या मिल रहा है, ए एन वाई माइनस, तो यहां पे क्या आ जाएगा देखो जरा, A N Y minus one. अब ए ए गेट कैंसल, क्या मिलेगा जरा, omega is equals to N V minus N R by N Y minus one. Okay, तो यहां पे मेरे पास ओमेगा का दो फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला और ये फॉर्मूला। ये फॉर्मूला कब यूज करना है, जब हमको डेविएशन गिवन हो, angle angle of deviation given हो, तब ये फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे हम लोग। ये फॉर्मूला कब इस्तेमाल करेंगे, जब हम लोग को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स गिवन हो अलग अलग कलर के लिए, तो तब हम लोग ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे। दोनों सेम ही फॉर्मूला है, दोनों सेम ही फॉर्मूला है, कोई अलग फॉर्मूला नहीं है। ओके, अब रही बात इसके यूनिट की, तो देखो इसका यूनिट वाट नहीं आएगा, ये पावर नहीं है, ये ये वर्क डन बाय टाइम वाला पावर नहीं है, ये एक एबिलिटी है। ये क्या है, एबिलिटी है। और ऊपर नीचे अगर देखोगे तो रेशो देखो सेम है, दोनों ऊपर नीचे क्या रेशो, रेशो दोनों जगह सेम है। सिंस रेशो दोनों जगह सेम है तो इसके पास यूनिट भी नहीं रहेगा और इसके पास डायमेंशन भी रहेगा नहीं रहेगा। It does not have unit and dimension, ये चीज का याद रखना। ओके, सो इसके ये एक ऐसी क्वांटिटी है जो यूनिटलेस और डायमेंशनलेस दोनों क्वांटिटी रहेगी। क्लियर? बात समझ में आ गई? समझ में आ गया सबको क्या होता है डिस्पर्सिव पावर? आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट कहानी देखो। नेक्स्ट कहानी है तुम्हारा कुछ नेचुरल फिनोमिना जो ऑलरेडी तुमको पता है, तुमने ऑलरेडी छोटे स्टैंडर्ड में डिस्कस कर लिया है, ये चीजें तुमने ऑलरेडी पढ़ा रहता है। That is nothing but natural phenomena due to the sunlight. Sunlight की वजह से क्या क्या नेचुरल फिनोमिना होती हैं। ओके, सो दो बेहतरीन एग्जांपल है हमारे पास। पहला एग्जांपल है हमारे पास मिराज और सेकंड एग्जांपल है हमारे पास रेनबो फॉर्मेशन। देखो मिराज क्या होता है, तुम लोगों ने देखा रहेगा कि जब कभी भी गर्मी होती है बहुत ज्यादा, ओके <coughs> सॉरी एवरीवन, आज मेरा गला बहुत ज्यादा खराब है, बहुत ज्यादा गला खराब है, ओके, तो ऐसी ऐसी चलेगा। ओके, तो थोड़ा सा बीच बीच में ब्रेक ले लूंगा। ओके, वीडियो बंद करने का मन नहीं करता, पढ़ाते रहता हूं तो वो लिंक टूट जाता है, इसलिए मैं वीडियो बंद नहीं करता। तो बीच बीच में हम लोग पानी भी पी लेंगे और बीच बीच में पढ़ भी लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। ओके, फटाक से कितने लोग का कमेंट आ जाएगा, सर स्लाइस के बॉटल में पानी पी रहे हो, क्या बात है। तो स्लाइस का खाली बॉटल है, अंदर पानी है। ओके, चलो यहाँ पे, सो, यहाँ पे देखेंगे तो मिराज हम लोग डिस्कस कर रहे थे मिराज पे। तो मिराज क्या होता है देखो यहाँ पे। सो बेसिकली मिराज क्या है, जब कभी भी गर्मी होती है या फिर ये ज्यादा करके हमको देखने मिलता है रेगिस्तान में, ओके, वहां पे क्योंकि गर्मी बहुत ज्यादा होती है, तो गर्मी के समय में हम लोग कभी रोड पे खड़े हैं तो दूर कहीं रोड पे हमको हल्का सा पानी जैसा या फिर वेवी स्ट्रक्चर दिखता है, वेव जैसा कुछ स्ट्रक्चर दिखता है रोड पे ही, और हमको फील होता है कि वो पानी है। तो एक्चुअल में वो पानी नहीं होता। वहां पे क्या होता है, वो जो मीडियम है, मतलब जो रोड से सटा हुआ जो ये है एयर है, वो बहुत गर्म होता है। वो गर्म होता है तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स थोड़ा चेंज हो जाता है। जब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज हो जाता है तो वहां पे जो इमेज है ना, वो इमेज मेरे को थोड़ा फ्लोटिंग हुआ, मतलब बोलते हैं ना उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बार बार चेंज हो रहा है तो वो फ्लोटिंग इमेज की तरह मेरे को दिखता है। ओके, सो इसलिए मेरे को वहां पे मिराज का फीलिंग आ जाता है। ओके, ये रेगिस्तान में भी होता है कि रेगिस्तान में मान लो तुम लोग बहुत टाइम से चल रहे हो, बहुत प्यास लगा है, उसको इल्यूजन भी बोलते हैं हम लोग। तो हमको दूर कहीं पे लगेगा अरे वहां तो पानी है, और भाग भाग के जाएंगे, भाग भाग के जाएंगे, और वहां पे मेरे को कुछ नहीं मिलने वाला, क्योंकि वहां पे कुछ भी नहीं रहता, पानी वानी कुछ नहीं रहता वहां पे। यस और नो? ओके, ये ऑलरेडी तुम लोग ने डिस्कस किया है, ये ऑलरेडी हम लोग ने जब नाइन्थ या फिर टेंथ स्टैंडर्ड में हम लोग ने ये डिस्कस किया, इसलिए हम लोग डीप में नहीं जाएंगे। अगर तुमको डीप में पढ़ना है तो तुम्हारे टेक्स्ट बुक में अवेलेबल है, वहां पे तुम लोग रीड कर सकते हो, सिंपल इंग्लिश लैंग्वेज में गिवन है, तो तुमको और ज्यादा डिटेल में समझ में आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट कहानी हम लोग बात करेंगे रेनबो फॉर्मेशन की। ओके, देखो रेनबो फॉर्मेशन की कहानी कैसे है, तो रेनबो कैसे फॉर्म होता है तुमको पता है कि भाई रेनबो में क्या होता है, रेनबो में क्या क्या फिनोमिना होता है। देखो रिफ्रैक्शन का फिनोमिना होता है, डिस्पर्जन का फिनोमिना होता है और इंटरनल रिफ्लेक्शन का फिनोमिना होता है। देखो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का फिनोमिना कभी यहां पे नहीं होगा, ये चीज का ध्यान देना। वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन नहीं, वो इंटरनल रिफ्लेक्शन है। अगर हम लोग रेनबो की बात करें तो रेनबो में कौन कौन सा फिनोमिना हो रहा है, रिफ्रैक्शन हो रहा है, हो रहा है, डिस्पर्जन हो रहा है, हो रहा है, इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रहा है, internal, not total internal reflection. मतलब मान लो कि ये तुम्हारा बबल है, बबल बोल रहा हूं, एयर, ये मॉलिक्यूल है, वाटर का मॉलिक्यूल है, वाटर ड्रॉप है, तो यहां पे अगर रेज है ना, ये रेज ऐसे ट्रैवल हो रही है, ये रेज अगर ऐसे ट्रैवल हो रही है, मतलब ये लाइट ट्रैवल हो रही है, तो लाइट यहाँ पे डिस्पर्स होगी और डिस्पर्स होने के बाद यहाँ पे मेरे को रेनबो दिखता है। यहाँ पे मैं खड़ा हूं मान लो ऐसा, तो ये जो पार्ट है ना, ये ये, ये इंटरनली इसको रिफ्लेक्ट कर रहा है, ये जो पार्ट है ये इंटरनली इसको क्या कर रहा है, रिफ्लेक्ट कर रहा है। That is not a total internal reflection, so don't confuse between total internal reflection, okay. ये इंटरनली रिफ्लेक्ट हो रहा है, ओके, ये ये चीज का याद रखना। तो ये तीन कंपलसरी कंडीशन है to form the, to form क्या करने के लिए भाई, अगर मेरे को एक परफेक्ट रेनबो देखना है तो। अब अगर हम लोग देखने जाए तो रेनबो दो प्रकार के होते हैं, एक, एक होता है तुम्हारा प्राइमरी रेनबो और एक, एक होता है तुम्हारा सेकेंडरी रेनबो, ओके। तो प्राइमरी रेनबो क्या बोलता है, प्राइमरी रेनबो बोलता है कि भाई वहां पे सिर्फ एक इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, जैसे this is nothing but a primary rainbow. अब यहां पे क्या होता है देखो जरा, अगर हम लोग देखने जाए तो ये आ, ये मान लो व्हाइट लाइट आ रही है तो व्हाइट लाइट बेंड हो जाएगी, यस और नो। अब मेरा जो वॉयलेट है वो ज्यादा बेंड होगा और रेड ज्यादा बेंड नहीं होगा, हाँ या ना, जो वॉयलेट है वो ज्यादा बेंड होगा और रेड है वो ज्यादा बेंड नहीं होगा, तो इसलिए मेरे को ऊपर की तरफ क्या देखने मिलेगा, मेरे को रेड लाइट देखने मिलेगा, तो ये तुम्हारा रेड कलर है। और नीचे की तरफ इसको आर्च बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं आर्च, मेरे ख्याल से देख लेना तुम लोग, शायद तक आर्च बोलते हैं, ओके, या फिर बो भी बोलते हैं, तो एक बार देख लेना, कंफर्म कर लेना कि क्या बोलते हैं, ओके। सो और मेरे को खुद बता देना, कमेंट करके मेरे को बता देना कि क्या बोलते हैं उसको, ओके, because मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूं इसलिए। और यहां पे नीचे क्या है, नीचे ब्लू है, क्या है, ब्लू है, ओके। सो ब्लू है देखो यहाँ पे, तो ब्लू, ब्लू मतलब वॉयलेट है, नॉट ब्लू, वॉयलेट है, बट तुमको, तुमको शायद तक ये ब्लू कलर दिख रहा होगा, ये वॉयलेट लाइट है, ओके। बट सेकेंडरी में क्या होता है, सेकेंडरी में दो इंटरनल रिफ्लेक्शन हो जाते हैं, ओके, दो इंटरनल रिफ्लेक्शन हो जाते हैं। अगर हम लोग देखने जाए तो यहाँ पे कुछ ऐसा होता है, ओके, मतलब मान लो यहाँ पे कहानी कैसे, यहाँ पे दो बार वो रिफ्लेक्ट करेगा, ओके, मान लो कि ऐसा गया, ऐसा, यहां से ऐसा रे आया, यहां से ऐसा रे आया और ऐसा रिफ्लेक्ट होता है, मतलब वहां पे दो बार, ओके, तो दो बार जब ये होता है ना तो वहां पे क्या होता है, इसी चीज का उल्टा हो जाता है, मतलब जो वॉयलेट है वो ऊपर चला जाता है और जो रेड है वो नीचे आ जाता है, तो that is called secondary rainbow. उसको क्या बोलते हैं, सेकेंडरी रेनबो बोलते हैं हम लोग, ओके। बात समझ में आया, प्राइमरी रेनबो और सेकेंडरी रेनबो का फॉर्मेशन कैसे होता है। अगेन ये एक थियरी टॉपिक है, तुम्हारे टेक्स्ट बुक में बहुत बेहतरीन तरीके से गिवन है, मैंने खाली बेसिक चीजें बताई हैं तुमको कि भाई ऐसे ऐसे है काम करना। अगर तुमको बहुत डिटेल में पढ़ना है तो तुम्हारे टेक्स्ट बुक में अवेलेबल है, वहां पे जाके तुम लोग डिस्कस कर सकते हो, थियरी है, रीड करोगे समझ में आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर, बात समझ में आई? ये ऑलरेडी हम लोग ने पढ़ लिया है, इसलिए हम लोग ने ज्यादा इसके ऊपर डिस्कशन नहीं किया है, क्योंकि ऑलरेडी हमारे छोटे चैप्टर या छोटे सेक्शन में हम लोग को हो चुका है ये चीजें, ओके। नेक्स्ट जो कहानी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, that is called defect of lens, okay, that is called defect of lens. भाई लेंस में डिफेक्ट, अगर तुमको याद होगा तो हम लोग ने मिरर में भी डिफेक्ट पढ़ा था, याद है? पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? स्पेरिकल एब्रेशन बोलते थे उसको हम लोग, ओके।
याद आ रहा है मिरर में पढ़े थे हम लोग ने, मिरर में क्या होता है, दो फोकस बनते हैं, यस और नो, उसकी वजह से शार्पनेस नहीं मिलती इमेज में, उतना उतना ज्यादा शार्प इमेज नहीं मिल पाता था। तो हम लोग ने इसलिए स्फेरिकल मिरर को ना यूज करके हम लोग ने एक पैराबोलिक मिरर यूज करना चालू किया, तो उससे मेरे को इमेज बहुत शार्प मिलना चालू हुई। ओके, वैसे ही सेम यहां पे है, लाइक यहां पे होता है क्रोमैटिक एबरेशन। क्रोमैटिक एबरेशन क्यों होता है यहाँ पे देखो, समझने की कोशिश करो। ये जो ये जो तुमको दिख रहा है, ये जो लेंस है, ये बेसिकली है क्या, इसको ध्यान से समझो। देखो अगर तुम लोग ध्यान से देखोगे ना, मान लो ये एक प्रिज्म और ये एक प्रिज्म, अब ये दोनों प्रिज्म को मैंने बेस से अटैच कर दिया, बराबर, ये दोनों प्रिज्म को किससे अटैच कर दिया भाई, बेस से अटैच कर दिया। तो अगर <coughs> मैंने बोला ना मेरा गले का हालत बहुत खराब है, इतना ज्यादा इचिंग हो रहा है ना पूछो मत, हाँ सॉरी एवरीवन। हाँ तो मान लो यहां पे मेरे पास दो प्रिज्म है, अब दो प्रिज्म को मैंने बेस से अटैच कर दिया। अब अगर बेस से अटैच कर दिया तो ये कुछ कुछ देखो इसकी तरह दिख रहा है क्या, देखो लगभग कुछ दिख रहा है, और ये बहुत पतला होता है ना, तुमको पता है भाई बहुत पतला होता है, मतलब ये इनडायरेक्टली क्या बन रहा है, ये इनडायरेक्टली एक लेंस बन रहा है, कॉन्वेक्स लेंस। अगर मान लो इसी प्रिज्म को मैंने, इसी प्रिज्म को अगर मैंने एपेक्स से अटैच कर दिया, एपेक्स मतलब इसका ऊपर वाला जो एंगल ए है उससे अटैच कर दिया, तो बेसिकली देखो यहां पे क्या बन रहा है, ये कॉन्केव लेंस बन रहा है ना, ये कॉन्केव लेंस बन रहा है। मतलब एक तरह का देखने जाओ तो ये जो ये जो ये जो लेंस है ये प्रिज्म ही है ना भाई, ये जो लेंस है ये क्या है, प्रिज्म है। और मुझे पता है कि जब कभी भी लाइट प्रिज्म के थ्रू पास होगी तो वो क्या होगी, डिस्पर्स होगी कि नहीं होगी। मतलब कहानी यहीं पे बनती है, यहीं पे चीजें होती है। देखो यहां पे क्या होता है, डिस्पर्जन हो जाता है। क्या हो जाता है, डिस्पर्जन हो जाता है। डिस्पर्जन मतलब यहां पे लाइट स्प्लिट हो जाती है। ओके, अगेन सेवन कलर में होती है, बट मैंने तुमको बताया हम लोग एक्सट्रीम की बात करने वाले हैं, यस और नो। तो यहां पे अगर हम लोग देखें तो देखो वॉयलेट लाइट ज्यादा बेंड होगा, रेड लाइट उतना ज्यादा बेंड नहीं होगा। मतलब यहां पे मेरे को दो फोकस मिलेगा, एक फोकस मिलेगा फॉर रेड लाइट और दूसरा फोकस मिलेगा फॉर वॉयलेट लाइट। मतलब मेरे को जो इमेज है यहां पे भी उतना शार्प इमेज नहीं मिलेगा क्योंकि जो कलर है वो आगे पीछे होगा। Okay, this is nothing but a chromatic aberration. ये है मेरा क्रोमैटिक एबरेशन, इसको हम लोग बोलते हैं। अब इसको डिक्रीज करने के लिए या फिर इसको मिनिमाइज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ओके, तो इसको मिनिमाइज करने के लिए हम लोग यूज करते हैं दो लेंस। इसको मिनिमाइज करने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, इसको मिनिमाइज करने के लिए हम लोग यूज करते हैं दो लेंस। ओके, दो लेंस बोले तो हम लोग क्या करते हैं, दो लेंस को साथ में रख देते हैं, ओके, कॉम्बिनेशन में रख देते हैं। अब दो लेंस को कॉम्बिनेशन में रखने के लिए कंडीशन क्या है कि भाई कौन कौन सा लेंस यूज करेंगे, कैसा लेंस यूज करेंगे। ओके, तो कंडीशन क्या है, कंडीशन ये है कि हम लोग मीन कलर के अलग अलग हम लोग देखें तो मेरे पास एक रेशो है, दिस रेशो और this condition is called as condition for achromatic.
अक्रोमैटिक मतलब क्रोमैटिक का उल्टा, अक्रोमैटिक कंडीशन ये। ओके, सो मतलब वहां पे वो जो डिफेक्ट है वो गायब हो जाने वाला डिफेक्ट है। क्या है रेशियो, क्या बोलता है कि भाई focus of second lens, second lens, second lens divide by focus of first lens बराबर होना चाहिए dispersive power of second lens divide by dispersive power of first lens. अब यहां पे क्या आ रहा है, माइनस साइन आ रहा है। अब माइनस साइन को एलिमिनेट करने के लिए मेरे को पता है कि माइनस साइन एलिमेंट, क्योंकि ओमेगा तो हमेशा पॉजिटिव होता है, अब ओमेगा पॉजिटिव होता है और माइनस साइन मेरे को चाहिए नहीं, तो इसका मतलब यह है कि अगर माइनस साइन हटाना है तो तुम्हारा जो एक लेंस है वो हमेशा क्या होना चाहिए, वो हमेशा कॉन्केव होना चाहिए, और दूसरा लेंस क्या होना चाहिए, हमेशा कॉन्वेक्स होना चाहिए। ये याद रखना भाई, one lens should be concave lens and another lens should be a convex lens. एक कॉन्केव और एक कॉन्वेक्स होना चाहिए। अब उसमें भी देखो, अगर तुम लोग कॉन्केव यूज कर रहे हो तो कॉन्केव के लिए हमेशा, कॉन्केव के लिए हमेशा फ्लिंट ग्लास यूज करना। ओके, दो तरह के ग्लास होते हैं, तुमको पता होगा, एक होता है फ्लिंट ग्लास और एक होता है क्राउन ग्लास। यस और नो? ओके, देखो फ्लिंट ग्लास का अगर हम लोग देखने जाए तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, n is equal to 1.65। Crown glass के लिए हम लोग देखने जाए तो कितना होता है, 1.51। Okay, so there are two types of glass. तो अगर हम लोग कॉन्केव लेंस यूज कर रहे हैं तो हम लोग किसके लिए यूज करेंगे, फ्लिंट ग्लास के लिए। ओके, मतलब फ्लिंट ग्लास का मटेरियल यूज करेंगे और उससे कॉन्केव लेंस बनाएंगे। अगर हम लोग कॉन्वेक्स लेंस यूज कर रहे हैं, अगर कॉन्वेक्स लेंस मेरे को बनाना है, कॉन्वेक्स बनाना है, तो उसके लिए हम लोग यूज करेंगे क्राउन ग्लास। और इसको कैसे रखेंगे, इसको कॉम्बिनेशन में रखेंगे। और जैसे ही हम लोग कॉम्बिनेशन में रखेंगे तो वहां पे देखेंगे हम लोग कि भाई जो मेरा क्रोमैटिक एबरेशन है, मतलब ये जो हो रहा था यहां पे जो दो फोकस मिल रहे थे, ये दो फोकस बहुत मिनिमाइज हो जाएंगे और वो एक ही, देखो 100% आपको ही पता है कि वो बहुत एकदम वो नहीं हो पाएगा, बट हाँ बहुत बोलते हैं ना हद तक वो मिनिमाइज हो जाएगा, बहुत हद तक वो क्या हो जाएगा, मिनिमाइज हो जाएगा। क्लियर बात समझ में आ रही है? ओके, यहां पे अगर हम लोग देखें तो बहुत हद तक क्या हो जाएगा, वो मिनिमाइज हो जाएगा। मतलब कुछ इस तरह का फिनोमिना होगा। मान लो ऐसा लाइट आया, ऐसा लाइट आया और ये एक ही बनेगा, मतलब लगभग एक बनेगा, लगभग जो रेड है और जो वॉयलेट है वो दोनों एक ही जगह, मतलब सारे के सारे लाइट का फोकस कहां रहेगा, एक ही जगह रहेगा। So that is nothing but, that is nothing but a method to reduce the chromatic aberration. Okay, कैसे रिड्यूस करना है भाई, दो लेंस यूज होंगे, दोनों में से एक क्या रहेगा, कॉन्केव रहेगा और एक क्या रहेगा, कॉन्वेक्स रहेगा। और उन्होंने मटेरियल भी सजेस्ट कर दिया है कि कैसा मटेरियल होना चाहिए। अगर कॉन्केव लेंस बना रहे हो तो वो बनाओ फ्लिंट ग्लास का, अगर कॉन्वेक्स लेंस बना रहे हो तो वो किसका बनाओ, वो बनाओ क्राउन ग्लास का। क्लियर बात समझ में आई सबको एवरीवन? पक्का आज का टॉपिक क्लियर हुआ सबको? जैसे ही मैंने बोला था कि आज के टॉपिक में हम लोग ज्यादा कुछ डेरिवेशन की बात नहीं करने वाले, डेरिवेशन की बात हम लोग इसके बाद वाले टॉपिक में करने वाले हैं। अगर इसके बाद का अगर हम लोग टॉपिक देखना रहे तो इसके बाद का जो टॉपिक रहेगा that is nothing but your optical instrument. Okay, तो वहां पे हम लोग को चीजें देखना, वहां पे हम लोग डेरिवेशन की बात करेंगे, वहां पे हम लोग ने मैग्निफिकेशन की बात करेंगे कि भाई क्या होता है ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट। सो यहां पे हम लोग ने आज थ्योरेटिकल टॉपिक ये किया। ओके, मोस्ट प्रोबेबली हम लोग नेक्स्ट जो लेक्चर रहेगा ना उसमें तुम्हारा ये चैप्टर खत्म करके हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स स्टार्ट करेंगे। ओके, क्लियर, बात समझ में आई? तो अगर तुम लोग ने वीडियो यहां तक देख लिया तो क्या करना है तुमको पता है ना, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, शेयर बहुत करो देखो। और आजकल तुम लोग होमवर्क सबमिट नहीं कर रहे हो तो नेक्स्ट लेक्चर से मैं होमवर्क देना स्टार्ट करूंगा, मेरे को कमेंट दिखना चालू हो जाना चाहिए। ओके चलो, तो अगर कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में तुम लोग कमेंट कर सकते हो, या फिर मैंने Instagram का आईडी दिया हुआ है वहां पे तुम लोग जाके मुझे पूछ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके चलो, तो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही, that's it for today, thank you so much.